ओके सो ये क्वेश्चन है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं, देखिए। उसने यहाँ पर कोट्स दिए हुए हैं और बोला क्या है कि A B C D E F G H are sitting around a circular table three person are facing away from the centre and rest are facing towards the centre ठीक है but not necessarily in the same order okay person who are facing outside are not adjacent to each other okay उसने बोला कि वो पर्सन जो कि आउटसाइड देख रहे हैं वो साथ में नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद person sitting opposite to B is facing to the outside ठीक है। बी के जो अपोजिट बैठा है वो कहाँ पे देख रहा है? आउटसाइड देख रहा है। फाइन चलिए। उसके बाद person sitting immediate right of F is facing to the outside ठीक है। एफ़ के इमीडिएट राइट में जो पर्सन है वो आउटसाइड देख रहा है। फाइन इतनी आपके पास इंफॉर्मेशन है, फिर यहाँ पर कोड दिया हुआ है। तो कोड क्या है देखिए। उसने बोला है कि सी फोर का मतलब C is to the second to the right of B okay C is second to the right of B ठीक है। उसके बाद B is third to the right of A okay B third to the right है ए से फाइन उसके बाद G is third to the left of D okay G is third to the left of D fine उसके बाद D is immediate right of H okay D is immediate right of H fine उसके बाद इसका मतलब क्या है कि means both the neighbour of G are facing outside the centre ठीक है मतलब जी के दोनों नेबर्स आउटसाइड देख रहे हैं। Okay and both the neighbours of A are facing opposite direction to each other ठीक है। ए के दोनों नेबर्स ऑपोजिट डायरेक्शंस में देख रहे हैं, ठीक है, इतनी इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए इसको बनाते हैं। अगर हम देखें, आठ लोग आपके पास बैठे हुए हैं। फाइन जी से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मान लेते हैं आपके पास जी यहाँ पर है। फाइन अब देखो, अगर जी के दोनों नेबर्स आउटसाइड देख रहे हैं तो इसका मतलब जी कहाँ पर देख रहा होगा? उस टाइम से क्या बोला था कि वो लोग जो कि आउटसाइड देख रहे हैं, वो एडजेसेंट में नहीं है। इसका मतलब ऑब्वियस है कि जी सेंटर की तरफ़ देख रहा होगा राइट ये आपके पास बाहर की तरफ़, बाहर की तरफ़, सेंटर की तरफ़, सेंटर की तरफ़, इतना तो क्लियर है राइट अब आपके पास अगर मैं डी को बनाना चाहूँ तो डी आपके पास या तो यहाँ पर हो सकता है isn't it in that case ये सेंटर की तरफ़ देख रहा होगा। एक और पॉसिबिलिटी क्या बन सकती है कि जी आपके पास यहाँ पर है, ये दोनों बाहर अंदर देख रहा है और डी आपके पास यहाँ पर हो सकता है। इन that case ये कहाँ देखेगा? बाहर की तरफ देखेगा। अगर ये बाहर की तरफ देख रहा है तो ये अंदर की तरफ देखेगा, और अगर ये अंदर की तरफ देख रहा है तो ये भी अंदर की तरफ देखेगा, बिकॉज तीन आपके पास बाहर वाले हो गए, इजंट इट। इसके बाद अगर हम बात करें तो अब एच को मैं कहाँ पुट करा सकता हूँ? एच के इमीडिएट राइट में डी है, है ना। तो एच इस कंडीशन के हिसाब से तो यहाँ पर आ जाएगा, इस कंडीशन के हिसाब से यहाँ पर आ जाएगा। एक और पॉसिबिलिटी अगर हम इसकी बनाना चाहें तो जी यहाँ पर है, ये सेंटर, बाहर बाहर, सेंटर सेंटर, आ, ये डी है। एच अगर आपके पास यहाँ पर है तो ये बाहर देखेगा, इजंट इट, और ये सेंटर की तरफ देखेगा। तो ये हमारे पास अभी तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब अगर मैं ए और बी को पुट कराने की बात करता हूँ तो ए और बी आपके पास कहाँ आ सकता है उसको चेक करते हैं, ठीक है। इसको मैं अलग पेन से थोड़ा सा बनाता हूँ। ओके, अगर मैं इस पॉसिबिलिटी में देखूँ तो देखिए ए के दोनों नेबर्स ऑपोजिट डायरेक्शंस में देख रहे हैं, है ना। और उसके बाद अगर मैं बी की बात करूँ तो ए आपके पास यहाँ पर तो आ नहीं सकता है, सिमिलरली ए आपके पास यहाँ पर नहीं आ सकता है, है ना। अगर इन केस में ए को यहाँ पर पुट कराता हूँ तो आपके पास बी कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, फाइन। अगर मैं देखो ए को यहाँ पर पुट कराता हूँ तो बी आपके पास यहाँ पर आ गया। अब बी के जो ऑपोजिट वाला है ये कहाँ देखेगा, बाहर की तरफ देखेगा, इजंट इट. बट इस केस में अगर हम देखेंगे तो ये दोनों कहाँ देख रहे हैं, देखो सेम डायरेक्शंस में देख रहे हैं, तो ये पॉसिबिलिटी फिर यहाँ पर रॉन्ग हो रही है। इसका मतलब ए आपके पास यहाँ पर भी नहीं आ सकता, इजंट इट. अगर हम ए को यहाँ पर पुट कराते हैं तब देखिए, अगर मैं ए को यहाँ पर पुट कराता हूँ तो इन दैट केस ये देखो ये आपके पास कहाँ देखेगा, बाहर की तरफ देखेगा, ये सेंटर हो गया। अब यहाँ से अगर हम देखते हैं तो बी को नहीं पुट करा पाएंगे, इसका मतलब ए आपके पास यहाँ पर भी नहीं आ सकता, ठीक है। क्या हम ए को यहाँ पर पुट करा सकते हैं? इसको मैं थोड़ा सा रब करता हूँ जल्दी से, देखिए अगर हमने ए को यहाँ पर पुट कराया तो ये बाहर की तरफ देखेगा, ये सेंटर की तरफ देखेगा। इसके हिसाब से ए आपके पास यहाँ पर आएगा, सॉरी बी आपके पास यहाँ पर आएगा, इसके ऑपोजिट वाला बाहर नहीं देख रहा है, इसका मतलब ये पॉसिबिलिटी पूरी तरीके से आपकी रॉन्ग हो गई, है ना। अब इसी तरीके से अगर मैं इसमें बात करूँ तो देखिए आपके पास ए यहाँ पर नहीं आ सकता, ठीक है। अगर इन केस में ए को यहाँ पर पुट कराता हूँ तो आप बी को यहाँ पर नहीं पुट करा सकते, इसका मतलब ए आपके पास यहाँ पर नहीं आ सकता, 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 है ना। तो ये पॉसिबिलिटी भी आपके पास पूरी तरीके से रॉन्ग हो गई। इस पॉसिबिलिटी में अगर हम बात करें तो ए आपके पास अगर मैं यहाँ पर पुट कराता हूँ तो मैं बी को यहाँ पर पुट करा सकता हूँ, इसके ऑपोजिट वाला बाहर देख रहा है, ये हमारे पास ए यहाँ पर फिक्स हो सकता है अभी, है ना। ए यहाँ पर नहीं आ सकता, ए यहाँ पर नहीं आ सकता। अगर इन केस में ए को यहाँ पर पुट कराता हूँ तो आपके पास बी यहाँ पर आएगा, इसके ऑपोजिट वाला बाहर नहीं देख रहा है, इसका मतलब ए यहाँ पर नहीं आ सकता, सिमिलरली ए यहाँ पर नहीं आ सकता। तो आपके पास यहाँ पर ए के आने की सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है कि ए यहाँ पर है बी आपके पास यहाँ पर है, इसके ऑपोजिट वाला कहाँ देख रहा है, बाहर की तरफ देख रहा है, ठीक है। अगर बी यहाँ पर आ गया तो सी आपके पास यहाँ पर आ जाएगा। फिर अगर हम बात करते हैं एफ के इमीडिएट राइट में आउटसाइड वाला है ना, तो आपके पास एफ सिर्फ यहीं पर आ सकता है बिकॉज इसके इमीडिएट राइट में सी है जो कि कहाँ देख रहा है, बाहर की तरफ देख रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें रह कौन गया है, A B C D E रह गया ना, तो ई आपके पास यहाँ पर आ जाएगा। ये फाइनल पजल बनी। क्वेश्चन में उसने हमसे क्या पूछा था, उसने बोला है कि what is the position of F with respect to the person who sits second to the left of D. ठीक है, हमें एफ की पोजीशन बतानी है किसके रिस्पेक्ट में, उस पर्सन के रिस्पेक्ट में जो कि सेकंड टू द लेफ्ट है डी से। तो देखो डी के सेकंड टू द लेफ्ट कौन है, ई है, फाइन। तो इसके रिस्पेक्ट में एफ की पोजीशन क्या है, देखिए यहाँ से यहाँ थर्ड टू द राइट, मतलब इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, आई होप क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। Thank you so much.